हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं chotha. ये है सिंधियों के घर में खुशियाँ भर देने वाली मिठाई। ये हमारी देसी है, बहुत ही पुराने तरीक़ों से, पर हर फेस्टिवल में बनाते हैं। अगर घर में शादी ब्याह है तो भी ये ज़रूर बनती है। तो चलिए बताते हैं हम इसका बनाने का तरीका। इसके लिए लिया था जितना मैदा उतना ही व्हीट फ्लोर, दो चम्मच जितनी सूजी और शुगर, और हमने इलायची को मिक्सी में पीस देना है और ऑयल का मोड़ लेना है। आप चाहें तो घी भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो सिर्फ व्हीट फ्लोर से भी बना सकते हैं या तो सिर्फ मैदे से भी। हमने दोनों आधा आधा लिया। अब सारा पाउडर को हमें मिला देना है और ऑयल का मोड़ डाल के इसे अच्छे से हाथों से मिला मिला के और आटा को मसलना है। नॉर्मली कोई लोग क्या करते हैं, शक्कर को पहले चाशनी बना देते हैं पानी में डाल के, फिर इसमें डालते हैं। इससे क्या कभी पानी कम हो जाए या ज़्यादा, इसके लिए हमने इसमें ही डाल दी ताकि मिठास अच्छी हो जाए। बस देखिए अच्छे से ये मुट्ठी बन जाए, वैसा मोड़ अच्छे से होना चाहिए। और पानी धीमे धीमे डाल के इसका थोड़ा टाइट डो बनाना है, एकदम स्मूथ नहीं रखना है। डो ऐसा होना चाहिए ना, तो जैसे ही आप इसको कट करेंगे ना तो बीच में देखिए ऐसे लच्छे बनेंगे, एकदम स्मूथ नहीं रहेगा। देखिए कितने बढ़िया तरीके से, ताकि इसमें मोन भी परफेक्ट है और आटा हमारा परफेक्ट रेडी हुआ है। बस अब इसको अच्छे से मसल के और इसके बड़े-बड़े कट करके और बड़ी-बड़ी लोए बनाएंगे, क्योंकि हमें थोड़ी ये मोटी रखनी होती है। ये हमारे सिंधी का एकदम ट्रेडिशनल तरीका है। आप चाहें तो इसको एनी टाइम भी बना सकते हैं, पर हमारे यहाँ ठंडी के दिनों में जब सातम श्रावण महीना आता है ना, तो सातम में ठंडा खाना बनता है, तब ये ज़रूर बनाते हैं। अब देखिए हमने एकदम जाड़ा सा बेल दिया था और अच्छा शेप लाने के लिए ऐसे परफेक्ट गोल ढक्कन से कट कर लिया था। अब इसे बीच में से ऐसे कट करना है। इसका शेप यही स्क्वायर चौपाई जैसा ही होता है, तभी तो इसका नाम chotha है। बस इसका वन फोर्थ करने के बाद और इसके ऊपर से ऐसे कटर से ऐसे डिज़ाइन कर देनी है। ये डिज़ाइन भी होती है और इसी बहाने ये अंदर से एकदम अच्छे से कुक हो जाता है। देखिए मैं पास से दिखाती हूँ कितना परफेक्टली, बस ज़्यादा फोर्स नहीं करना है, ऊपर ऊपर से ऐसे कट लगाना है और एक कट इधर आगे की तरफ से भी थोड़ा लगा दीजिए, तो एकदम अच्छे से ये क्रिस्पी भी हो जाएंगे और एकदम बढ़िया से कुक हो जाएंगे। अब तेल को पहले मैंने गरम कर दिया था, फिर आंच को धीमी करने के बाद उसमें सारे ये चौथे डाल देने हैं। और देखिए कितना स्लो है, धीमे धीमे ये अपने आप ऊपर आ जाता है और बुलबुले होते हैं। तकरीबन 12 से 15 मिनट लगते हैं इसे कुक होने में, पर ये बहुत ही अच्छा सा अंदर से क्रिस्पी बनता है। अगर जिसको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो इसमें ज़्यादा शुगर भी डाल सकते हैं। हमने एकदम परफेक्ट मेजरमेंट से बनाई थी आप ऐसा ही डालेंगे ना तो एकदम बढ़िया कि एक खाने के बाद भी दूसरा खाने का मन करेगा, पर आप एक खा के ही ये बहुत ही हैवी होता है। कई लोग सिर्फ घी में बनाते हैं तो ज़्यादा हैवी हो जाता है। देखिए हल्का सा ऐसा गोल्डन ब्राउन कलर हो ना तो बस उसे निकाल दीजिए, क्योंकि उस गरम गरम है तो बाद में भी ये कुक होता रहता है। तो इसलिए देखिए हमने इसे गर्मा गर्म, थोड़ा ऑयल निकल ही आएगा पर निकाल के रखिए। देखिए कैसे बुलबुले से हो रहे हैं ना। अब इसी गर्मा गर्म में कई लोग ऊपर से घी गरम करके डालते हैं और ये सारा ले लेता है। देखिए कितना अच्छे से उसने सोक कर लिया है। ऊपर से घी या ऑयल डालेंगे तो ये और सॉफ्ट होता है। बस ऊपर से थोड़ा सा शुगर पाउडर डाल लेंगे ना तो एकदम बढ़िया सा दिखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी यम्मी लगता है। और हमने इसको पिस्ता और ऊपर से थोड़ी सी गुलाब की पत्तियों लगा के और डेकोरेट किया है। वरना आप ऐसे भी खा सकते हैं, पर अगर आप किसी को गिफ्ट में देना चाहते हैं या किसी को ऐसे ही मिठाई दे तो ऐसा करके रखिएगा तो एकदम देख के ही खाने का मन हो जाए। देखिए कितना परफेक्टली ये क्रिस्पी और कुक हो चुका है। ये बाहर से उतना ही क्रिस्पी, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होता है। बस इसकी थिकनेस इतनी ही रखेंगे ना तो ही इसका परफेक्ट टेस्ट आता है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी? पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, पर ट्राई कीजिए।